Hello everyone and welcome back to my channel Engage Music Production. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर आपने अपने वोकल्स को रिकॉर्ड करा है देन कैसे आप उसका scale find कर सकते हो, कैसे आप उसकी की फाइंड कर सकते हो। सबसे पहले तो मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप कोई गाना गा रहे हो, रिकॉर्ड कर रहे हो, देन आपको म्यूज़िक थ्योरी की नॉलेज होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से scale से गा रहे हो, कौन से सुर से गा रहे हो। लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं, बिगिनर्स होते हैं स्पेशली, जो इन सब के बारे में ज़्यादा नहीं सोचते हैं, म्यूज़िक थ्योरी के बारे में नहीं सोचते हैं, वो सिर्फ माइक उठाते हैं एंड वो अपना गाना रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो चलो उस केस में उन लोगों के लिए ये वीडियो आज काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। आज इस वीडियो में आपको किसी भी थर्ड पार्टी प्लगइन की ज़रूरत नहीं है, किसी भी टाइप के सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है, किसी वेबसाइट पे नहीं जाना। ये सारी की सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने वाला हूँ FL Studio पे। एंड ये शॉर्टकट है, एक ट्रिक बेसिकली आप बोल सकते हो। यहाँ पे मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि हमिंग करके निकालना है, मैं एग्जैक्टली आपको बताऊंगा कि क्या आपके जो वोकल है उसका scale है वो हमें बताएगा FL Studio। तो वीडियो को कर दो अभी के अभी लाइक, और अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब यार, बिकॉज इसी टाइप के वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ रिकॉर्डेड फाइल्स हैं। वैसे इस पे मैंने एक वीडियो बनाई है जहाँ पे मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने सॉन्ग्स को, अपनी रिकॉर्डिंग्स को प्रोफेशनल साउंड करवा सकते हो एक Cheap Microphone से। सो, ये वीडियो मेरे दूसरे चैनल पे है, इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। तो ये हमने रिकॉर्ड किया था, विशाल ने रिकॉर्ड किया था ये ट्रैक, एंड जस्ट उसने गाना गाया था, मुझे नहीं पता है scale क्या है। मैं एक बार आपको थोड़ा सा प्ले करके सुनाता हूँ।
दिल ने तुमको चुन लिया है, तुम भी इसको चुनो ना।
सो ये ट्रैक है आपके सामने। अब हमें क्या करना है, हमें ओपन करना है New Tone. सो यहाँ पे आप करोगे क्लिक, लेफ्ट क्लिक, देन उसके बाद पिच करेक्ट सैंपल। सो यहाँ पे ये आ चुका है, इसको मैं करता हूँ मैक्सिमाइज। हमें किसी भी टाइप की पिचिंग यहाँ पे नहीं करनी है। वैसे इस पर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। सिर्फ scale find आउट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है सिजर के इस ऑप्शन पे, देन उसके बाद क्लिक करना है एंड यहाँ पे आना है scale. एंड जैसे ही आप scale पे आते हो आपके सामने दिखता है यहाँ पे ये जो वोकल है, ये जो रिकॉर्डेड वोकल है, इसका scale है ए माइनर। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेजर, यहाँ पे नहीं है, एंड यहाँ पे है माइनर। आप देख सकते हो यहाँ पे ए पे सिलेक्टेड है, दैट मीन्स इसका जो scale है वो है ए माइनर। तो इसने तो बता दिया, अब क्या सही में इसका scale ए माइनर है या नहीं, इसको भी चेक करना है ना। तो चलो इसको करते हैं हम क्लोज, एंड यहाँ पे एक मैं न्यू पैटर्न बनाता हूँ, पियानो यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ, एंड यहाँ पे मैं एफ एल कीज़ को ले लेता हूँ, पियानो रोल, एंड यहाँ पे ए माइनर कॉर्ड ड्रॉ कर लेते हैं।
सो ये ए माइनर कॉर्ड ड्रॉ हो गई है, इसको नीचे ले लेते हैं। परफेक्ट। एंड अब उसके साथ देखते हैं मैच करके क्या ये मैच हो रहा है यहाँ पे। सुनते हैं,
दिल ने तुमको,
थोड़ा सा जो वोकल है वो आगे आएगा,
दिल ने तुमको,
थोड़ा सा मिसमैच है, थोड़ा सा मैं एडजस्ट करता हूँ। यहाँ पे मैं इसको ऊपर ऑक्टेव पे कर रहा हूँ और नीचे ऑक्टेव पे बस बेस नोट लगा रहा हूँ। और अब एक बारी सुनते हैं।
दिल ने तुमको,
वोकल काफ़ी ज़्यादा है, वोकल को कर देते हैं कम।
दिल ने तुमको।
परफेक्ट। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा स्केल मैच हो चुका है। तो अब एक काम करते हैं, एक और मेरे पास रिकॉर्डेड वोकल है, उस पर भी ट्राई करके देखते हैं क्या ये मेथड काम करता है या नहीं। तो यहाँ पे आ चुका है हमारा दूसरा प्रोजेक्ट। ये मैंने वोकल्स को रिकॉर्ड किया था, अगेन विशाल की आवाज़ है। ये हमने एक माइक्रोफोन को टेस्ट किया था, सो उसका ऑडियो टेस्ट था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Beyerdynamic Fox microphone का नाम है, जाके चेक कर सकते हो। सो यहाँ पे ये था, एक बारी मैं आपको सुनाता हूँ।
तेरी शर्ट दा मैं तां बटन सोहणिए, बालों का तेरे मैं हाय क्लिप हो गया।
सो ये वोकल्स हैं। अब इसको देखने के लिए हमें क्या करना है, आप देख सकते हो ये जो स्टार्टिंग का है वो बेकार चीज़ है एकदम, मतलब अनवांटेड है। सो यहाँ से मैं इसको कर लूँगा कट एंड then यहाँ से इसको करूँगा मेक यूनिक सैम्पल एज। अब क्या करना है, अगेन वही काम, यहाँ पे लेफ्ट क्लिक, देन उसके बाद पिच करेक्ट सैम्पल। सो अब न्यू टोन में हमारा ये वाला वोकल आ चुका है। मैक्सिमाइज करते हैं, अगेन यहाँ पे जाएंगे सिजर के आइकन पे एंड स्केल, एंड यहाँ पे जो स्केल है वो है सी शार्प मेजर। तो चलो अब इसको भी एक बारी ट्राई करके देखते हैं।
तेरी शर्ट दा मैं तां,
थोड़ा सा मिसमैच है, जो टेम्पो पे है ये टेम्पो पे हमने नहीं गाया था, सो थोड़ा सा इसको मैं सेट करता हूँ।
तेरी शर्ट दा, तेरी शर्ट दा मैं तां बटन।
तो यहाँ पे मैंने आपको एक नहीं दो एग्जाम्पल्स दिखाए हैं जहाँ पे हमने वोकल्स के स्केल find करे हैं, उसकी की find करी है। इस तरीके से आप भी कर सकते हो। किसी भी टाइप की वेबसाइट नहीं चाहिए, ना कोई थर्ड पार्टी VST प्लगइन चाहिए, ना कोई एक्स्ट्रा सॉफ्टवेयर चाहिए। आपके FL Studio में ही आपका न्यूटोन प्लगइन ये काम आपके लिए कर देगा। एक चीज़ और क्लियर करना चाहता हूँ, मैंने बहुत बार इस मेथड को देखा है, ट्राई किया है, उसके बाद ही ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। सो मेरे अकॉर्डिंग 90 परसेंट नाइन्टी नहीं 95 परसेंट ये मेथड, ये ट्रिक आपके वोकल्स पे भी काम कर जाएगी। वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। एंड अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स हैं या फिर क्वेरीज हैं सो कमेंट सेक्शन खुला है, आप मेरे से पूछ सकते हो। Hello everyone and welcome back to my channel Engage Music Production. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं अगर मक्खी यार।